नमस्कार, VK NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ मयंक गौड़। दशकों से भारत का सबसे महत्वपूर्ण दोस्त रूस बीते तीन सालों से यूक्रेन से जंग लड़ रहा है। तीन सालों के बाद भी ये लड़ाई कब और कैसे खत्म होगी किसी को नहीं पता। इस बीच भारत रूस से लगातार तेल खरीद रहा है, जिस पर समय-समय पर अमेरिका को आपत्ति भी होती रहती है। लेकिन इस आपत्ति पर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इस बार अमेरिका को लताड़ लगाई है, जिस पर रूस ने भी भारतीय विदेश मंत्री की तारीफ की है। दरअसल रूस के शहर सोची में वर्ल्ड यूथ फोरम में रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव से पूछा गया कि यूक्रेन जंग के बीच भारत रूस से तेल क्यों खरीद रहा है। इस पर रूसी विदेश मंत्री ने कहा कि मेरे दोस्त जयशंकर ने इसका बखूबी जवाब दिया था। उन्होंने भारतीय विदेश मंत्री की जमकर तारीफ की। लावरोव ने यूएन में भारतीय विदेश मंत्री के बयान को कोट करते हुए कहा कि जब भारत के विदेश मंत्री से यूएन में ऐसा ही सवाल किया गया था, तब जयशंकर ने उन्हें अपने काम से मतलब रखने की सलाह दी थी। साथ ही उन्हें याद दिलाया था कि पश्चिमी देश रूसी फेडरेशन से कितना तेल खरीद रहे हैं। आपको बता दें कि भारत को रूसी सबसे ज्यादा crude oil बेचता है। अगर हम बात करें सिर्फ अप्रैल 2023 से जून 2023 की, तो भारत ने सिर्फ तीन महीनों में ही रूस से करीब एक लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का कच्चा तेल खरीदा था। इसके बाद इराक से लगभग पचपन हजार करोड़ रुपए का, फिर सऊदी अरब से करीब साढ़े पैंतालीस हजार करोड़ का, और फिर यूएई जिससे भारत ने चौदह हजार करोड़ का crude oil खरीदा था। और जो देश भारत को रूस से तेल न खरीदने की सलाह देता है वो देश यानी कि अमेरिका इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर है, जिसे भारत ने अप्रैल से जून 2023 के दरमियान महज बारह दशमलव चार चार हजार करोड़ का ही तेल खरीदा था। अब जब भारत अपनी जरूरत का करीब 40% कच्चा तेल रूस से खरीदता है तो जाहिर है कि भारत को जवाब देना ही था। इसके अलावा रूसी विदेश मंत्री ने भारत संग दोस्ती पर अपनी बात करते हुए कहा कि रूस भारत हमेशा से अच्छे दोस्त रहे हैं। कोल्ड वॉर के दौरान जब पश्चिमी देशों ने भारत को हथियार देना से रोक लगा दी थी, तब मॉस्को ने भारत का साथ दिया था। रूस ने भारत के साथ हाईटेक मिसाइल ब्रह्मोस का जॉइंट प्रोडक्शन भी शुरू किया। दरअसल रूस यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद से पश्चिमी देशों ने रूस पर पाबंदियां लगा दी थी। ऐसे में यूरोप ने तेल खरीदने के लिए मिडिल ईस्ट का सहारा लिया था। हालांकि इस बीच भारत ने रूस से तेल खरीदना जारी रखा था। इसका कुछ पश्चिमी देशों ने विरोध भी किया था। जाहिर है कि इस कदम से भारत और रूस के रिश्तों में गहराई के साथ-साथ विश्वास न सिर्फ बरकरार रहा बल्कि ज्यादा बढ़ गया, क्योंकि युद्ध की वजह से रूस की अर्थव्यवस्था डोलने लगी थी। अमेरिका के तमाम बयानों और निर्देशों के परवाह किए बिना भारत ने रूस से तेल खरीदना जारी रखा, जिसका जवाब अब यूएन में भी जयशंकर ने दिया था और जयशंकर के इस जवाब को रूस के विदेश मंत्री लावरोव ने भी अब कोट करते हुए भारत की तारीफ की और साथ ही साथ भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर की भी जमकर तारीफ की। क्या कुछ कहेंगे आप इस खबर पर, हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं।
VK NEWS, राष्ट्र के नाम।